बड़ा झटका लगा है। विपक्ष के पांच विधायकों ने रांची में बीजेपी ज्वाइन कर ली। कांग्रेस के कद्दावर सुखदेव भगत तो JMM के तेज तर्रार कुणाल षाड़ंगी ने भी चुनाव से पहले अपनी पार्टी को अलविदा कह दिया।
झारखंड में बीजेपी अपनी लय में है। बीजेपी रणनीतिकारों की नजर विपक्ष के कब्जे वाली मजबूत सीट पर है। ऐसे में बीजेपी विपक्षी दलों के विधायकों को साधने में जुट गई है। बुधवार को तो कांग्रेस और झारखंड मुक्ति मोर्चा में मानो भगदड़ ही मच गई, जब एक के बाद एक पांच कद्दावर विधायकों ने बीजेपी का दामन थाम लिया। रांची में प्रदेश बीजेपी कार्यालय में आयोजित समारोह में कांग्रेस और JMM के विधायकों को बीजेपी की सदस्यता दिलवाई गई। मुख्यमंत्री रघुवर दास ने इस समारोह के दौरान पार्टी में नए सदस्यों का स्वागत किया। सूबे में एक अध्यक्ष और पांच कार्यकारी अध्यक्ष बनाने के बावजूद कांग्रेस अपने कुनबे को बिखरने से नहीं बचा सकी। कांग्रेस के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष और विधायक सुखदेव भगत, कांग्रेस विधायक मनोज यादव बीजेपी में शामिल हो गए। वहीं लोकसभा चुनाव में करारी शिकस्त झेल चुका झारखंड मुक्ति मोर्चा का भी बुधवार को कुनबा बिखर गया, जब हेमंत सोरेन के करीबी रहे JMM विधायक कुणाल सारंगी ने बीजेपी का दामन थाम लिया। मांडू से JMM विधायक जेपी पटेल भी बीजेपी में शामिल हुए हैं। JMM विधायक जेपी पटेल लोकसभा चुनाव के वक्त ही बागी रुख अख्तियार कर लिए थे। उन्होंने लोकसभा चुनाव में बीजेपी के लिए प्रचार भी किया था। वहीं विधायक भानु प्रताप शाही भी भगवा रंग में रंग गए हैं। भानु प्रताप शाही ने अपनी पार्टी नौजवान युवा मोर्चा का विलय भी बीजेपी में कर दिया। इसके अलावा पूर्व डीजीपी डीके पांडे, पूर्व आईएएस सुचित्रा सिन्हा, कांग्रेस नेता और पूर्व आईपीएस अधिकारी अरुण उरांव भी बीजेपी की सदस्यता ली। इस समारोह में मुख्यमंत्री रघुवर दास के अलावा प्रदेश बीजेपी अध्यक्ष लक्ष्मण गिलुआ, झारखंड बीजेपी के सह प्रभारी नंदकिशोर यादव, हजारीबाग से सांसद और पूर्व केंद्रीय मंत्री जयंत सिन्हा भी मौजूद रहे। झारखंड विधानसभा चुनाव के ऐलान से पहले विपक्षी दलों के विधायकों को मिलाकर बीजेपी अपनी स्थिति को मजबूत करने में जुटी है। वहीं विपक्ष में खलबली है, क्योंकि आने वाले दिनों में विपक्ष को न सिर्फ अपने कुनबे को बचाने की चुनौती होगी, बल्कि अपनी ही पार्टी से बीजेपी में शामिल हुए नेताओं के खिलाफ आक्रामक रणनीति बनाने की भी चुनौती होगी। सौरभ, मनीष, चंदन के साथ मदन की रिपोर्ट, जी मीडिया।